तो हेलो भाई, I am Anmol Srivastava. So एक और नई वीडियो में आपका स्वागत है। आज है अपने पास में XUV700 का ax5 variant. तो आज इस वेरिएंट के बारे में जानेंगे कि क्या चीज़ें हैं। बाकी ऊपर बंदर बैठा है भैया, ध्यान देना हमारे ऊपर ना आ जाइए, देख रहा बड़े ध्यान से हमको। खैर अब इसके फ्रंट की बात करते हैं तो फ्रंट से आपको कोई ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलेंगे, ax7 हो चाहे ax5 हो। यहाँ पे आपको DRLs मिल जाते हैं बिल्कुल ऐसे ही, इसी में आपको इंडिकेटर मिल जाते हैं, हेडलैम्प्स भी मिल जाते हैं। पर इसमें जो है आपको ax5 में थोड़े से डिफरेंट मिलते हैं। नीचे आपको फॉग लैम्प्स की हाउसिंग मिल जाती है, वहाँ पे आपको फॉग लैम्प्स मिल जाते हैं। फ्रंट से यहाँ पे आपको कोई भी एडास का फीचर नहीं मिलेगा, कोई भी आपको जो है कैमरा नहीं मिलेगा। एक चीज़ और है, मैंने अभी देखा ax5 में आपको वो दो एक दो चीज़ें ऐसी हैं जो नहीं दी हैं, और वो बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, तो वो उसके बारे में आगे अभी चल के बात करेंगे कि क्या चीज़ें नहीं दी गई हैं। बाकी साइड से आप देखो तो साइड से आपको जो एलॉय का डिज़ाइन है ये आपको थोड़ा चेंज मिलेगा ax7 के मुकाबले, ठीक है। उसमें थोड़ा सा अलग डिज़ाइन आता है, ax5 में आपको ऐसा डिज़ाइन आता है, अच्छा लगता है देखने में। बाकी इसमें आपको चारों डिस्क ब्रेक ब्रेक्स मिल जाते हैं, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब जो अगर यहाँ पे आप साइड से देखो तो यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ एक चीज़ कि जैसे ये साइड में है, ठीक है, साइड से देखने में आपको कोई डिफरेंस नहीं मिलेगा। ax5 आपको कब पता चलेगा, जब आपको टायर देखोगे, ठीक है। यहाँ पे आपको एलॉय व्हील डिफरेंट मिल जाते हैं ax7 के मुकाबले, एक चीज़। और दूसरी चीज़ ये कि जब इतनी महंगी गाड़ी आदमी ले रहा है ax5 variant, ठीक, तो उसमें आपको ये जो है ऑटो फोल्डेबल देना चाहिए। ये क्यों नहीं दिया है? ये आपको ऐसे ही बंद करना पड़ेगा। ये क्या मतलब क्या मजाक है महिंद्रा से। मैं कहना चाहूँगा ये कौन सा मजाक किया है आपने। जब इतना पैसा खर्च करना है कम से कम उसको ऑटो फोल्डेबल देना चाहिए। एक नंबर मैं इसका काटूंगा, आखिरी में देखो 10 में कितने नंबर बचते हैं इसके, ठीक है ना। ये चीज़ें पेट्रोल में है। और यहाँ पे देखो आप पीछे से तो ये आपको जो है ऐसे कुछ इसकी टेल लाइट्स मिल जाती हैं, यहाँ पे देखने में अच्छी लगती हैं। ये पूरा एलईडी, ये पूरा एलईडी। जब रिवर्स गियर मारेंगे तो यहाँ पे आपको हेलोजन मिलेगा, ये हेलोजन है, ठीक है। इंडिकेटर आपको यहाँ से ऐसे चलता है, तो वो चीज़ देखने में अच्छी लगती है। एक नंबर मैंने काटा ORVM का, ठीक, एक नंबर वो कट गया। अब पीछे से आप देखो तो पीछे आपको डिफॉगर, वाइपर, ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं, ठीक है। पीछे से ऐसे जो अगर दूर से देखेगा आदमी तो नहीं समझ में आएगा कि ax7 ax5 है, जब तक आपको यहाँ पे जो है ये देखने को नहीं मिलेगा। जो अगर ये हटा दें तो कोई नहीं कह सकता कि ax7 है कि ax5 है। अंदर से पता चलता है कि ax5 ये क्यों है, वो मैं आपको आगे चल के बताऊंगा, ठीक। बाकी इस, इधर साइड से आप देख ही चुके हो, इसमें आपको सनरूफ भी मिल जाती है, वही पेनोरामिक सनरूफ आती है पूरी, कोई दिक्कत नहीं है। अगर हम अंदर अंदर जाने के लिए आपको जो है यहाँ पे इसको ऐसे प्रेस करना है, ये ऐसे अंदर जाएंगे तभी जो है खुलेगी। अब यहाँ पे आपको डुअल टोन इंटीरियर मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे आपको जो है विंडो के सारे कंट्रोल्स इधर मिल जाते हैं। यहाँ पे जो है आपको ऐसे, यहाँ पे आपको एडजस्ट, सीट एडजस्ट करने के लिए आपको जो है मैनुअल दिया गया है, इलेक्ट्रिकली नहीं मिलेगा, वो खैर कोई बात नहीं है। बाकी AX5 है तो यहाँ पे आपको जो है कोई भी क्रूज़ कंट्रोल का ऑप्शन आपको नहीं दिया गया है। इंफोटेनमेंट के कंट्रोल्स आप इधर से कर सकते हो, लेकिन जो है क्रूज़ कंट्रोल आपको इसमें नहीं दिया गया, ठीक, ये चीज़ है। और बाकी मैं इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर भी दिखा देता हूँ। ये देखो, ये कुछ ऐसा इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको मिल जाता है, अच्छा लगता है देखने में, वही टॉप मॉडल जैसा ही है। और बाकी ये पूरी स्क्रीन इसकी जो मिलती है ये सबसे बेस्ट लगती है इसके सेगमेंट में, क्योंकि इतनी बड़ी स्क्रीन आपको इसके सेगमेंट में और कोई प्रोवाइड नहीं करता है XUV700 के मुकाबले, ठीक। बाकी अंदर से देखने में आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ पे आप देखो तो इसका जो ग्लो बॉक्स है ये यहाँ से खुलता है। ग्लो बॉक्स भी अच्छा खासा बड़ा आपको मिल जाता है इधर। और बाकी सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन का गियर बॉक्स आपको मिल जाता है। ऑटोमेटिक एसी नहीं आता है इसमें, आपको जो है ऐसे ही मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा, लेकिन जो डिज़ाइन है इसका वो बहुत अच्छा है, ठीक है। ये जो डिज़ाइन है इसका वो बहुत अच्छा है। बाकी डिस्प्ले आपको ऐसी मिल जाती है, मैनुअली डिमिंग IRVM आपको इसमें मिल जाता है। तो वो चीज़ें हैं कि मैनुअली डिमिंग IRVM है, और टॉप मॉडल में भी आपको मैनुअली डिमिंग IRVM ही मिलता है, तो उसकी कोई खैर वो नहीं है, वो देना चाहिए ऑटो डिमिंग। बाकी यहाँ पे आपको जो है सनग्लास होल्डर मिल जाता है, बाकी यहाँ पे आपको वाइट लाइट मिलती है, ठीक। और इस साइड में बात करें तो यहाँ पे आपको जो है वैनिटी मिरर मिल जाता है, उस साइड में नहीं मिलता है, ठीक। और बाकी हैंड रेस्ट भी आपको इसमें मिल जाता है, ज़रूरत की सारी चीज़ें मिल जाती हैं। एक चीज़ इसमें नहीं मिलती है, एक नंबर मैं उसका काटने वाला हूँ अभी। आ, इसमें जब रिवर्स गियर आप मारते हैं, ये जैसे मैंने जो है इसका रिवर्स गियर मारा, लग गया, कैमरा नहीं है। इतना पैसा खर्च करने के बावजूद आपको कैमरा नहीं दिया गया है यहाँ पे, ये क्या रीज़न है? तो एक नंबर मैं इसका ज़रूर काटूंगा कि जब इतना पैसा आदमी खर्च कर रहा है तो यहाँ पे आपको जो है कैमरा देना चाहिए। तो ये चीज़ क्यों नहीं दी है, क्यों नहीं दी है? AX5 के बाद सीधे आपका ax7 और AX7L luxury variant आता है, तो AX5 में क्यों नहीं दिया है आपने? जैसे सफारी में XT plus जो आता है उसका most value for money variant है, वैसे ही most value for money variant ये है, लेकिन उसमें आपको XT plus में भी आपको जो है आ, कैमरा मिल जाता है, तो इसमें क्यों नहीं दिया है?
तो एक नंबर इसका कटा, एक number adjustable O R V M का मैंने काटा, क्योंकि ये काटना चाहिए, ये ज़रूर काटना चाहिए कि कम से कम जब इतना खर्च कर रहे हैं तो इतना देना चाहिए। ये एक्स ए एक्स फाइव में आपको जो है कैमरा देना चाहिए। आप थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा मत दो, नहीं चाहिए। ए एक्स फाइव में थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा नहीं चाहिए, लेकिन कम से कम जो रिवर्स कैमरा है वो तो दो, ठीक है। और बाकी जो इसका जो पीछे का स्पेस है वो मैं आपको दिखा चुका हूँ मेरी और वीडियोस में, तो वो आप देख लीजिए। मैं आपको यहाँ पे जो है केवल एक ब्रीफ में बता रहा हूँ। यहाँ पे आपको जो है एसी के वेंट्स पूरे मिल जाते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप, एसी के वेंट्स मिल जाते हैं, टाइप सी पोर्ट मिल जाता है यहाँ पे, ठीक है। ये आप यहाँ देख सकते हैं टाइप सी पोर्ट मिल जाता है। बाकी यहाँ पे फ़ोन रखने के लिए स्पेस है, बाकी पीछे का स्पेस अच्छा है। और एक चीज़, ये एडजस्ट नहीं होती है सीट, ठीक है, ये एडजस्ट नहीं होती, टॉप मॉडल में भी एडजस्ट नहीं होती है। बाकी पीछे का स्पेस मैंने आपको दूसरी वीडियोस में दिखाया, तो वो आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पे आपको सनरूफ मिल जाती है इतनी बड़ी, तो कोई दिक्कत नहीं होती है। या बाकी इसका मैं एक बार पीछे का स्पेस बता देता हूँ जो है इसका। बाकी इसका जो है ये फाइव सीटर वेरिएंट है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको जो है अच्छा खासा स्पेस मिल जाता है, ठीक। हम्म, क्योंकि जो सेवन सीटर आता है तो उसमें आपको यहाँ पे सीट्स लग जाती हैं, तो उसका स्पेस जो है बहुत कम हो जाता है। लेकिन ए एक्स फाइव में आपको जो है फाइव सीटर वेरिएंट ही आता है, तो इसलिए जो है यहाँ पे अच्छी खासी सीट्स आपको इसमें मिल जाती हैं, वो खैर कोई दिक्कत नहीं है। बाकी यहाँ पे आपको जो है ये इसमें मिल जाता है, स्पेयर व्हील आपको नीचे मिल जाता है, ठीक है। स्पेस अच्छा खासा है। ये कितने लीटर्स का है ये आपको जो है स्क्रीन पे दिख रहा होगा, तो वो आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पे आपको वूफर के लिए मिल जाता है, स्पीकर्स हैं, बाकी कप होल्डर्स हैं, और यहाँ पे आपको कोई भी एसी वेंट्स नहीं मिलेंगे। ट्वेल्व वोल्ट का सॉकेट भी यहाँ पे दिया गया है, तो ये चीज़ अच्छी है। बाकी इसके डोर हैवी हैं, और सेफ्टी रेटिंग की बात करें तो फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग आती है इसमें। सफारी की टेस्टेड नहीं है, लेकिन वो भी फाइव स्टार सेफ्टी रेटिंग है, क्योंकि लैंड रोवर का डी एट प्लेटफॉर्म आपको उसमें मिल जाता है। अब जो अगर बात करें हम सफारी एक्स टी प्लस और ए एक्स फाइव में, ठीक, इसके मैंने दो नंबर काटे, वो काटना ज़रूरी था। क्यों ज़रूरी था? क्योंकि एक आपको इसमें कैमरा नहीं मिलता है और दूसरी चीज़ एडजस्टेबल ओ आर वी एम नहीं मिलते हैं, ये देने चाहिए थे। तो एट आउट ऑफ टेन मैं इसको रेटिंग दूंगा। आप अपनी रेटिंग बता सकते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में। तो यही था इसका वॉक अराउंड इस XUV700 AX5 variant का। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, till then take care and bye. इसका ओनरशिप भी आने वाला है बहुत जल्द, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care and bye, drive safe.